हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग अपने साइंस के सेकंड चैप्टर के जो आपके फूड प्रिजर्वेशन का जो लास्ट टॉपिक है या लास्ट टेक्निक है physical मेथड, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ आज जो है ये चैप्टर पूरी तरह से फिनिश हो जाएगा। ठीक है, तो जो physical मेथड है उसमें भी कुछ मेथड होते हैं, उनके बारे में हम देखते हैं। पहला हम क्या है, मॉडिफाइड एटमॉस्फेरिक पैकेजिंग। ठीक है, इस मेथड में क्या होता है, इस मेथड के द्वारा कैसे हम फूड प्रिजर्व कर सकते हैं। देखिए, आपको ये तो पता है जितने भी फूड प्रोडक्ट होते हैं उसके आसपास क्या होता है, एयर। एयर तो सबके चारों तरफ है, उसी, उसी तरह से फूड प्रोडक्ट के भी चारों तरफ एयर होता है, हवा होती है। और ये जो हवा होती है इस, इसके, इसमें हम क्या करते हैं, अ, अगर हम नाइट्रोजनस जो कंटेंट है, जो नाइट्रोजनस पदार्थ है या गैस है, उसको अगर बढ़ा दें और ऑक्सीजन के जो कंटेंट है यानी उसके जो गैस है उसको कम कर दें, इससे क्या होगा, अल्टीमेटली जो उस, उसके च-, फूड पर जो बैक्टीरिया लगते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म या अलग-अलग तरह के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म लगते हैं, उनकी जो रेट होगी वो बिल्कुल स्लो डाउन हो जाएगी, मतलब उनकी ग्रोथ हो ही नहीं पाएगी। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन के थ्रू ही वो जो रिप्रोड्यूस करते हैं उनसे रिएक्शन करके, लेकिन वो ऑक्सीजन ही कम हो गई और नाइट्रोजनस जो है कंटेंट वो बढ़ा दिया। ठीक है, तो इससे क्या होगा, बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं कर पाएगा और वही जो फूड प्रोडक्ट है वो काफ़ी लंबे दिनों तक चलेगा। ठीक है, तो इस मेथड का इस्तेमाल जनरली जो है फ्रूट और वेजिटेबल को प्रिजर्व करने के लिए किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा दो और मेथड हैं। ठीक है, एक है वैक्यूम पैकेजिंग और दूसरा है फूड इरेडिएशन। इसमें क्या होता है, जब आप किसी फूड प्रोडक्ट की पैकेजिंग करते हो, ठीक है, तो अगर उस पैकेजिंग के दौरान जो है आप ऑक्सीजन को हटा दो, एयर उसके चारों तरफ जो होगी उसमें से पैकेजिंग करते समय ए ऑक्सीजन को रिमूव कर दो अलग-अलग तरीके से, ठीक है, इससे क्या होगा, एरोबिक बैक्टीरिया जो है वो, अ, ग्रोथ नहीं कर पाएंगे। लेकिन ये जो मेथड है वो एनएरोबिक बैक्टीरिया की ग्रोइंग को नहीं रोक पाएगा, क्योंकि बैक्टीरिया दो तरह के होते हैं, काम करते हैं, एक, अ, ऑक्सीजन पे काम करते हैं, एक बिना ऑक्सीजन पे काम करते हैं। तो एरोबिक होते हैं और अनएरोबिक होते हैं। तो एरोबिक बैक्टीरिया को तो, अ, वैक्यूम पैकेजिंग ग्रोथ करने से रोकेगा, लेकिन, अ, एनएरोबिक बैक्टीरिया को ग्रोइंग से रोकना, अ, नहीं जा सकता इस मेथड से। समझ में आ गया? तो वैक्यूम पैकेजिंग भी जो है वो physical मेथड का एक तरीका है। उसके बाद है फूड इरेडिएशन।
ठीक है। ये जो फ़ूड इरेडिएशन मेथड होता है, ये प्रोसेस होता है, इसमें क्या करते हैं हम, आयोनाइजिंग रेडिएशन का इस्तेमाल जो है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को नष्ट करने के लिए करते हैं। मतलब रेडी एक एक क्या बोलते हैं, रे होती है, किरणें होती हैं जिसे हम रेडिएशन कहते हैं, ठीक है, आयनाइ आयनाइजिंग रेडिएशन। तो अगर इस रेडिएशन का इस्तेमाल जो है किसी फूड प्रोडक्ट के आसपास किया जाए तो वहाँ के जो बैक्टीरिया होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो इस जो भोजन होता है ये, इसको फूड, इस मेथड से जब किसी फूड को रेडिएट किया जाता है तो वो भोजन जो है फूड इरेडिएशन कहलाता है। और इस भोजन का इस्तेमाल जो है वो एस्ट्रोनॉट लोग करते हैं, मतलब जो अंतरिक्ष में जाते हैं ना, आ, आ, मतलब रॉकेट वगैरह से, तो वो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा पेशेंट भी इसका इस्तेमाल करते हैं, काहे के लिए, possessing very weak immunity immune system. अगर आपके शरीर की प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है तो उसको प्रोसेस करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए जो है वो पेशेंट और एस्ट्रोनॉट इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इस इन सब कई मेथडों के माध्यम से भी हम क्या कर सकते हैं, फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं और कई दिनों तक चला सकते हैं। तो इस तरह से बच्चों हम लोगों ने इस चैप्टर में माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में, उनके क्लासिफिकेशन के बारे में, बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, एल्गी, प्रोटोजोअन, इनके बारे में, इनके ऑकरेंस, इनके प्राप्ति स्थान के बारे में, ठीक है, पढ़ा था। इसके अलावा हमने पढ़ा था कि जो जो बैक्टीरिया, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो हार्मफुल भी होते हैं, यूज़फुल होते हैं। यूज़फुल में भी पढ़ा और हार्मफुल में भी पढ़ा। और आखिर में जाके हम लोगों ने भोजन को इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म से कैसे प्रोटेक्ट किया जाए उसके लिए फूड प्रिजर्वेशन की टेक्निक्स के बारे में पढ़ा। तो इस तरह से आज ये चैप्टर फिनिश होता है। अब आपको एक्सरसाइज दी जाएगी, उसे घर पे कंप्लीट कीजिएगा। धन्यवाद।